मां के गर्भ में ही शिशु में कोई विकार पैदा हो जाए या वह किसी दोष या कमी के साथ पैदा हो तो उसे जन्म दोष कहा जाता है। एक रिसर्च से यह बात सामने आई है कि एक हज़ार बच्चों में इकसठ से उनहत्तर बच्चे जन्म दोष के साथ पैदा होते हैं।
यदि गर्भवती महिला समय रहते अपनी जीवन शैली में सही बदलाव करे, अपना ख्याल रखे तो उनके शिशु में यह बीमारी न हो। आइए इस बीमारी के बारे में विस्तार से जानते हैं, साथ ही इससे बचाव के कुछ उपाय भी। जन्म दोष एक किस्म का विकार है। इसे बर्थ डिफेक्ट या कॉन्जेनिटल डिसऑर्डर भी कहा जाता है। यह बच्चे को मानसिक तथा शारीरिक रूप से प्रभावित कर सकता है। बच्चे में यह स्थिति जन्म के साथ ही हो जाती है। इसमें बच्चे के अंग विकसित न होना, नाक या होंठ पूरी तरह से विकसित न होना या दिमागी तौर पर विकास का रुक जाना शामिल है। जन्म जन्म दोष के कई कारण हैं। इसमें कुछ मामले आनुवांशिक, पर्यावरणीय और मां द्वारा की गई लापरवाही शामिल है। यदि गर्भवती महिला समय रहते कुछ सावधानियां बरते तो वह अपने बच्चे को जन्म दोष से बचा सकती है। इसके कुछ जरूरी उपाय इस प्रकार हैं। सिर्फ गर्भावस्था के दौरान जांच कराना काफी नहीं है। pregnancy की प्लानिंग कर रही हैं। pregnancy की शिशु कई प्रकार के जन्म दोष के साथ पैदा हो सकता है, जैसे कि संरचनात्मक जन्म दोष, जब शरीर का कोई हिस्सा गलत विकसित हुआ है या गायब जैसे फटे हों, आलू, हृदय दोष, क्लब फुट आदि। कार्यात्मक जन्म दोष, जब शरीर का हिस्सा सही तरह से काम नहीं करता है। कार्यात्मक जन्म दोष में तंत्रिका तंत्र की समस्याएं, चयापचय संबंधी दोष आदि शामिल हैं। डाउन सिंड्रोम, इस सिंड्रोम के कारण बच्चे का मानसिक और शारीरिक विकास बाधित होता है। सिस्टम फाइब्रोसिस, इसके तहत बच्चे के लंग्स और पाचन तंत्र को नुकसान पहुंचता है। तो गर्भ धारण करने से पहले अपनी जांच करवाएं, खासकर डायबिटीज, मोटापा जिन महिलाओं को है उन्हें आवश्यक तौर पर अपनी जांच करानी चाहिए। गर्भावस्था में अल्ट्रासाउंड कराना बहुत जरूरी है। अल्ट्रासाउंड करके ही आप जान पाएंगी कि आपका बच्चा पूरी तरह स्वस्थ है या नहीं। अपने बच्चे को जन्मदोष से बचाना चाहती हैं। गर्भवती महिला नौ महीनों के दौरान कुछ विशेष सावधानियां बरतकर स्वस्थ शिशु को जन्म दे सकती हैं। जरूरी वैक्सीनेशन करवाएं। doctor की सलाह पर सभी जरूरी वैक्सीनेशन करवाएं ताकि बच्चा जन्म दोष के साथ पैदा न हो। नशीले पदार्थ से दूर रहें। गर्भावस्था में धूम्रपान, शराब का सेवन आदि बिल्कुल न करें।
ये सभी कारण बच्चे में जन्म दोष के लिए जिम्मेदार हो सकते हैं।
शिशु के जन्म लेने पर खुशी और उत्साह से माहौल भर जाता है। माँ और बच्चे में कई शारीरिक और भावनात्मक बदलाव आते हैं। गर्भ से बाहर आने के बाद baby को कई फिजिकल एडजस्टमेंट करनी पड़ती हैं। गर्भ से बाहर आने का मतलब है कि अब baby ब्लड सप्लाई और शरीर के ज़रूरी कार्यों के लिए माँ पर निर्भर नहीं है। प्रीटर्म baby, जिनके बर्थ में कॉम्प्लिकेशन आई हो या कोई जन्म विकार हो, उनके लिए सांस लेना, खाना और इम्यूनिटी जैसी चीज़ें मुश्किल हो सकती हैं। ऐसे नवजात शिशुओं को स्पेशल केयर में रखा जाता है, जिसे एनआईसीयू कहते हैं। जिन नवजात शिशुओं को इंटेंसिव मेडिकल केयर की ज़रूरत होती है, उन्हें अक्सर अस्पताल के नियोनेटल इंटेंसिव केयर यूनिट में रखा जाता है। एनआईसीयू में एडवांस टेक्नोलॉजी और ट्रेंड हेल्थ प्रोफेशनल्स होते हैं जो शिशुओं की खास देखभाल करते हैं। जो बच्चे बीमार नहीं होते हैं, लेकिन उन्हें स्पेशलाइज्ड नर्सिंग केयर की ज़रूरत होती है, उन्हें भी एनआईसीयू में रखा जाता है। जिन बच्चों का प्रीमैच्योर जन्म होता है या जो जन्म के समय बीमार होते हैं, अगर माँ की उम्र 16 साल से कम या 40 साल से ज़्यादा हो, उसे शराब की लत हो, डायबिटीज़, हाई बीपी, ब्लीडिंग, यौन संक्रमित रोग, मल्टीपल pregnancy और बहुत कम या ज़्यादा एमनियोटिक फ्लूइड होने पर baby को एनआईसीयू की ज़रूरत पड़ती है। पेरेंट्स अपने baby के साथ समय बिताने के लिए एनआईसीयू में जा सकते हैं। हो सकता है कि बाकी फैमिली मेंबर्स को इसकी अनुमति ना हो। एनआईसीयू में जाने से पहले हाथ धोने चाहिए ताकि baby तक कीटाणु ना पहुंच सके। आपके बच्चे को एनआईसीयू में क्यों भेजा जा सकता है? समय पूर्वता, शिशुओं का जल्दी जन्म सैंतीस सप्ताह से कम एनआईसीयू में भर्ती होने का सबसे आम कारण है। समय से पहले जन्मे बच्चे शारीरिक और विकासात्मक रूप से पूरी तरह विकसित नहीं होते हैं और बाहरी वातावरण के साथ साथ पूर्ण अवधि के शिशुओं में भी संक्रमण करने में असमर्थ होते हैं। वे अपने शरीर के तापमान को नियंत्रित नहीं कर सकते हैं और अक्सर अत्यधिक वजन घटने और अस्थिर महत्वपूर्ण लक्षण होते हैं, जो सभी दीर्घकालिक न्यूरोलॉजिकल परिणामों को प्रभावित करते हैं। आइसोलेट या इनक्यूबेटर के रूप में जाना जाता है, जो शरीर के तापमान को स्थिर रखने के लिए गर्मी प्रदान करता है और गर्भाशय के वातावरण की नकल करता है। इन नाजुक रोगियों को आईवी हाइड्रेशन और अन्य साक्ष्य आधारित उपचारों के साथ साथ उच्च कैलोरी वाला भोजन दिया जाता है। श्वसन संकट सिंड्रोम आरडीएस।
अपरिपक्व फेफड़ों के कारण शिशुओं में आरडीएस सबसे आम श्वसन समस्या है। हल्के मामलों का इलाज एक ऐसी मशीन का उपयोग करके किया जा सकता है जो मास्क के माध्यम से बच्चे को ऑक्सीजन भेजती है। गंभीर मामलों का इलाज श्वास नली से किया जाता है, साथ ही बच्चे को वेंटिलेटर पर भी रखा जाता है। सेप्सिस या संक्रमण। सेप्सिस या संक्रमण नवजात शिशुओं की मृत्यु और खराब परिणामों का सबसे आम कारण है। पूर्ण अवधि के शिशुओं की तुलना में समय से पहले जन्मे शिशुओं में संक्रमण अधिक आम है। जितनी जल्दी बच्चे का जन्म होगा, बच्चे को संक्रमण होने की संभावना उतनी ही अधिक होगी क्योंकि प्रतिरक्षा प्रणाली इससे नहीं लड़ सकती है। हाइपोग्लाइसीमिया या निम्न रक्त शर्करा आमतौर पर समय से पहले जन्मे शिशुओं, गर्भकालीन मधुमेह से पीड़ित मां से जन्मे शिशुओं या संक्रमण से पीड़ित शिशुओं में देखा जाता है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।